Friends, welcome to this new lesson. तो आज के लेसन में हम देखेंगे constitutionalisation of panchayati raj institute. तो फ्रेंड्स, पिछले लेसन में हमने क्या देखा है, हमने कमिटीज़ के बारे में देखा है और मैंने आपको एक शॉर्ट ट्रिक भी बताई थी बैक्स टीजी के बारे में, ठीक है, बैक्स टीजी। तो कमिटीज़ के नाम हमने याद किए हुए हैं, बलवंत राव मेहता कमेटी जो 1957 में बनी, फिर अशोक मेहता कमेटी जो 77 में बनी, और उसके बाद एटीज़ नाइन्टीज़ के दौरान ये Gadgil G V K Rao committee, Singhvi committee, Thangan committee और गाडगिल कमेटी, ये सब बनी। हमने कमिटीज़ के बारे में देख लिया, पर कई बार फ्रेंड्स कैसा क्वेश्चन पूछ लेते हैं वो लोग, कई बार आपसे पूछ लिया जाता है कि जैसे आप बताओ कि जो कॉन्स्टिट्-, जो seventy third constitutional amendment act बना, तो वो जो बिल था वो किस, मतलब कौन सी गवर्नमेंट पहले लेके आई, वो ऑर्डर पूछ लेते हैं। फिर या, या फिर आपसे ये भी पूछ लेते हैं कि, कि किस गवर्नमेंट के जो कौन प्राइम मिनिस्टर था जब seventy third constitutional amendment act आया था। तो आपको पता होना चाहिए फ्रेंड कि जो seventy third constitutional amendment act है, this is related to Panchayati Raj, this is related to friends Panchayati Raj. तो ये किसके टाइम आया था? ये आया था फ्रेंड्स नरसिम्हा राव गवर्नमेंट के टाइम, जो नरसिम्हा, नरसिम्हा राव, राव गवर्नमेंट थी तो उसके दौरान आया था। तो हम आज के लेसन में ये देखेंगे कि कौन-कौन सी गवर्नमेंट, किस गवर्नमेंट ने इनिशिएट लिया था। ऑब्वियसली जो कमेटी बनी है वो भी गवर्नमेंट के दौरान ही बनी होंगी और उसके बाद वो बिल लाए होंगे, बट हमको वो देखना है कि वो गवर्नमेंट का एक ऑर्डर क्या था, ठीक है। तो हम सबसे पहले जो फ्रेंड्स आया था, हम ये, ये चार्ट है, मैं ये शेयर कर दूंगा अभी ग्रुप में, ठीक है, BHAGAT EDUCATION जो हमारा telegram group है, तो हम ये देखते हैं। तो ये सबसे पहले राजीव गांधी गवर्नमेंट थी, हाँ, उन्होंने इस मैटर पे जो है बिल लाया था, सिक्सटी फोर्थ जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल आया था, ऑब्वियसली वो बिल एक्ट नहीं बन पाया था, ठीक है, और जुलाई 1989 में वो लेके आए थे, ल-, लोकसभा में पास हो गया था वो बिल, लेकिन राज्यसभा में फेल हो गया था। रीज़न क्या था? रीज़न ये दिया था कि जो अपोजिशन पार्टी ने कहा था कि ये जो बिल है ये क्या करेगा, ये जो ओवर सेंट्रलाइजेशन हो जाएगा, ओवर सेंट्रलाइजेशन हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि आप देख रहे हो लोकल गवर्नमेंट क्या होती है कि जैसे सेंटर में क्या होता है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, स्टेट में चीफ मिनिस्टर होता है और एक सीएम जो होता है पीएम होता है, फिर उसके बाद सीएम होता है फ्रेंड स्टेट्स में, और लोकल में फिर प-, सरपंच होता है, पंच होता है, इस तरह से होता है। अब ये क्या कह रहे थे कि जो इस, अ, जो अपोजिशन वाले राज्यसभा में कि ये जो लोकल गवर्नमेंट है उसमें सेंटर का बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस हो जाएगा और ये फेडरल स्ट्रक्चर को एक तरह से ख़त्म करेगा। तो उन्होंने ये एलिगेशन लगा के इस बिल को ऐसे राज्यसभा में फेल करवा दिया, ठीक है। उसके बाद आई वीपी सिंह की गवर्नमेंट, और जब वीपी सिंह की गवर्नमेंट आई तो उन्होंने भी ये जो नेशनल फ्रंट गवर्नमेंट जिसको बोलते थे, तो 1989 में फिर से ये बिल लाया, ठीक है। और उसके बाद इन्होंने क्या करा कि एक टू डे की कॉन्फ्रेंस बुलाई सभी सीएम की, और उन्होंने कहा कि जो भी इस वाले जो sixty fourth constitutional amendment bill में जो भी ऐसे प्रावधान थे जो कि कंटेंशियस थे, जिस पे कि प्रॉब्लम थी, उसको हम हटा देंगे और फिर उसके बाद उन्होंने जो है बिल इंट्रोड्यूस किया 1990 में और फिर वो गवर्नमेंट ही कोलैप्स हो गई फ्रेंड्स, ठीक है। और उसके बाद राजीव गांधी का असेसिनेशन भी हो गया और फिर से जो कांग्रेस गवर्नमेंट बनी वो बनी नरसिम्हा राव गवर्नमेंट, ठीक है। और नरसिम्हा राव गवर्नमेंट के लिए भी ये जो मैटर था पंचायती राज इंस्टीट्यूशन का, उसका जो कॉन्स्टिट्यूशनलाइजेशन का, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। आप समझ रहे हो कॉन्स्टिट्यूशनलाइजेशन क्यों ज़रूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि देखो पंचायती राज आप देखोगे बलवंत राय मेहता कमेटी 57 में आई तो आपने ये पढ़ा है कि राजस्थान आंध्र प्रदेश में पंचायती राज इंस्टीट्यूशन बन चुके थे, ठीक है। लेकिन वहाँ पे क्या था कि कोई कोई रेगुलरिटी नहीं थी, नो रेगुलरिटी, कोई रेगुलरिटी नहीं थी फ्रेंड्स, कोई इलेक्शन में कोई रेगुलरिटी नहीं है वहाँ पे, ठीक है। किसको इलेक्ट करना है, कब इलेक्शन होना है, किस तरह से, ऐसा कोई रेगुलरिटी नहीं थी, इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशनलाइजेशन होना बहुत ज़रूरी था, ठीक है। तो नरसिम्हा राव गवर्नमेंट आई, उन्होंने क्या करा कि ये under the PMship of Narasimha Rao, उसके बाद उन्होंने फिर से मैटर लाया और वो बिल लाया, तो बिल 1991 में अपेयर हुआ और उसके बाद बिल जो फाइनली एक्ट बन गया S seventy third constitutional amendment act बन गया, ठीक है। और वो 24 अप्रैल उन twenty fourth of April 1993 को फोर्स में आया, इसीलिए हम 24 अप्रैल को पंचायती राज डे मनाते हैं। तो फ्रेंड्स ये एक जर्नी थी कॉन्स्टिट्यूशनलाइजेशन की कि सबसे पहले राजीव गांधी गवर्नमेंट ने सिक्सटी फोर्थ बिल इंट्रोड्यूस किया, फिर वीपी सिंह ने जो ये गवर्नमेंट बनी उन्होंने भी किया, और आखिरी में नरसिम्हा राव गवर्नमेंट की जो गवर्नमेंट थी उसमें वो बिल पास हो पाया, ठीक है। तो इन्होंने क्या करा था, अभी हम जब आगे देखेंगे सेवेंटी थर्ड एक लेसन बनाऊंगा जिसमें seventy third constitutional amendment act की हम बात करेंगे कि हम देखेंगे कि उसमें कौन से जो आर्टिकल्स थे, तो 243 आर्टिकल से फिर 243 ओ तक था, ठीक है। और उसके बाद क्या था फ्रेंड, उसमें दो तरह के प्रोविजन थे। एक प्रोविजन था हमारा कंपलसरी, एक था फ्रेंड्स हमारा कंपलसरी प्रोविजन जो कि स्टेट्स को करना ही करना था, और एक था वॉलंटरी प्रोविजन जो कि उनकी चॉइस थी वो करें या ना करें। तो इससे क्या हुआ कि एक जो उनके मन में था कि नहीं ओवर सेंट्रलाइजेशन हो रहा है, तो वो हटाने के लिए जो प्रोविजंस को दो पार्ट में डिवाइड किया गया। तो ये आपके लिए एक सब्जेक्टिव आंसर भी बनता है, आप इजीली सब्जेक्टिव अगर आता है हिस्ट्री ऑफ पंचायती राज जो बहुत सी स्टेट पीसीएस पूछ लेती हैं तो आप लिख सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो एक बार समराइज करेंगे, सबसे पहले Rajiv Gandhi government, then VP Singh की गवर्नमेंट, और उसके बाद आई नरसिम्हा राव गवर्नमेंट जहाँ पे आया seventy third constitutional amendment act. Okay friends, thank you so much.